नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NWF News पिछले कुछ महीनों से ममताब अनर्जी के दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं क्योंकि पश्च मंगाल में लगातार उनका विरोध हु रहा है बेटी से दरिंदगी मामले में जस तरीके से ममताब अनर्जी का विरोध हुआ उसके बाद ममताब अनर्जी पहली बार डरी और सहमी नजर आई इसके लावा संदेश खाली मामले ने भी ममताब अनर्जी को बैक फुट पर धके लिया और बीजेपी ने लगा तार ममताब अनर्जी के खिलाफ आवाज बुलंद की और अब बड़ा खेल हो गया है पश्च मंगाल में जहां पर ममताब अनर्जी की करारी हार हुई है जिहां सब की सब सीट ममताब अनर्जी बीजेपी से हार गई है और इसके बाद बीजेपी ने कह दिया है यह ममता सरकार के अंत की शुरवात है खबर क्या है विस्तार से चली आपको बता देते हैं दरसल बंगाल में नंदिग्राम के मुहम्मतपुर सहकारी समिच के चुनाव में बीजेपी समर्थित प्रस्त्यासियों ने सभी 9 की 9 सीटों पर शांदार जीत दर्ज कर ले टीमसी वहां खाता तक नहीं खोल पाई बीजेपी ने इसे जनता की जीत करार देते हुए कहा कि यह बंगाल में मंता बनर जी के कुशासन के अंत के शुरवात है राज के लोग आने वाले दिनों में टीमसी को सभी जगा से उखार फेकेंगे वहीं दूसरी तरफ अस्तानिये टीमसी नेताओं का कहना है कि यह एक गैर राजनेतिक चुनाव था इसमें किसी पार्टी का कोई प्रतीक नहीं रहता मुहमतपुर सहकारी समिती जिस इलाके के अंतरगत है वहाँ 2021 से अब तक बीजेपी का ही वर्चस है जानकाई देते चलें कि नंदी ग्राम को बीजेपी विधायक और बंगाल विधान सभामें विपक्षिक के नेता सुवेंदू अधिकारी का गढ़ माना जाता है विधायकारी समिती के चुनाव में बीजेपी ने सीटे जीत नी है और टीमसी का सफाया हो गया है खाता भी नहीं खोल पाई है तो ये बड़ा खेल पश्यम मंगाल में हुआ है उस पश्यम मंगाल में जहांपर ममताव इनर्जी का एक छत्र राज पिछले कई सालों से चला रहा है और तमाम तरीके की वहाँ पर घटना एं घटी लेकिन ममताव इनर्जी की वर्चस को कोई भी नहीं डिगा सका और ना ही ममताब इनर्जी को वहाँ पर कोई हटा सका फिलाल अब जिस तरीके से बीजेपी लगातार पश्यमंगाल में काम कर रही है उसके बाद अब ममताब इनर्जी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है पहले संदेश खाली मामले में मम्ता बनरजी की मुस्किलें बढ़ी उसके बाद जिस तरीके से बेटी के साथ आरजी करमेटकल खॉलेज में दरिंदगी हुई और हत्या की गई उसके बाद फिर मम्ता बनरजी के खिलाफ जन सहलाप सडकों पर उमड़ पड़ा और लगातार म ममता के स्तीफ़े की बात उठने लगी इस बीच ममता बनर जी पहली बार डरी सहमी नजर आई और उन्होंने पहली बार बयान दिया कि वो स्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं क्यूंकि जनता के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं फिलाल उन्होंने बहुत शांदार तरीके से ये के अंत की शुरुवात करार दे रही है उसके बाद निश्यत तोर पर टीमसी को और ममता बेनर जी को अब नए सीरे से सोचना होगा बहराल जिस तरीके से बीजेपी बंगाल में मजबूत होती हुई नजर आ रही है उस पर आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताएगा वीडियो को शेर कीजेगा लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बने रहे हैं हमारे साथ नमस्कार